हम यहाँ से कहना चाहते हैं, अगर पर्सनली कहें तो ऐसा लग रहा है कि मोदी का बिहेव बहुत सेकुलर है। अगर सेकुलर इसलिए बोल रहे हैं कि चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो मुस्लिम हो, चाहे सिख हो, चाहे ईसाई हो, सभी को बेरोजगार रखना है।
युवाओं का काम है लड़ना, और वैचारिक तौर पे भी हम लड़ेंगे और ग्राउंड लेवल पे भी हम अपने बल से, अपनी शक्ति से भी लड़ने का काम करेंगे।
ये देश की जनता बहुत मासूम है। हम अगर उनके बीच में जाते हैं और उनको नजर आता है कि ये विश्वविद्यालयों के छात्र हैं, पढ़े लिखे हैं, ये देश के कोने कोने में घूमे हैं, इनको दुनिया की जानकारी हमसे ज्यादा है, तो उनका ये यकीन हम पर बन जाता है कि ये जो बात कह रहे होंगे तो सच कह रहे होंगे।
ये सोच रहे हैं कि कैसे सड़क के बाहर आवाज दबाई जाए और कैसे संसद के अंदर आवाज दबाई जाए।
नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में स्वागत है। मैं हूं मुकुंद और अभी मौजूद है सेंट्रल दिल्ली के जवाहर भवन में, जहां ऑल इंडिया यूथ फेडरेशन की तरफ से एक युवाओं के सवालों को लेकर एक कन्वेंशन किया गया है, जिसको उन्होंने नाम दिया है Voice OF Young INDIA। इस Voice OF Young INDIA में इन्होंने देश भर के जो तमाम सोशल लेफ्ट, सेंट्रल सोशलिस्ट जितने भी यूथ यूथ ऑर्गेनाइजेशन है, सबके लीडर्स को बुलाया और एक नेशनल कन्वेंस कन्वेंशन किया है, जिसके अंदर जो आज के समय में देश के युवाओं के सामने क्या चुनौतियां हैं, जो INDIA में जो चले यंग पॉपुलेशन है वो क्या आज के समय चैलेंजेस फेस कर रहे हैं, उसके ऊपर उसके समाधान क्या है, उस संघ उसके खिलाफ कैसे संघर्ष करना है, इन सारे सवालों पर आज इस कन्वेंशन के अंदर बातचीत हुई है। तो इस कन्वेंशन में शामिल हुए नेताओं से और जो और भी यंग लोग इसमें शामिल हुए हैं, अर्थशास्त्री, उनसे हमने बात कर समझने का प्रयास किया जो ये आज युवाओं के सामने क्या चैलेंज है जिसको लेके ये लोग यहाँ पहुँचे हैं, उस चैलेंज का हल ये लोग क्या देखते हैं। सुनिए उन्होंने पूरी बातचीत में क्या कहा है।
देखिए, पिछले पाँच दस साल से 45 इयर्स का ऑल टाइम हाईएस्ट अनएम्प्लॉयमेंट है। रिसेंटली एफएओ रिपोर्ट में 74% ऑफ पॉपुलेशन जो है malnutrition without reach for healthy food है। तो इकोनॉमिक डिस्ट्रेस जो है बहुत बड़े पैमाने पे है आज ज़मीन पे। तो ये सिर्फ यूथ इश्यूज़ के बारे में कन्वेंशन नहीं है, यूथ के साथ साथ जो लार्जर इकोनॉमिक और सोशल क्राइसिस भी, एक सोशल टेंशन, तनाव जो है चल रहा है इस देश में, ये सारे मुद्दों को लेकर क्या alternate programme, democracy can not work without a strong opposition. तो एक स्ट्रॉन्ग अपोजिशन को, एक स्ट्रॉन्ग काउंटर नैरेटिव को, काउंटर सोशल एजेंडा को लेके किस पे चर्चा है।
देश का युवा है वो निराशा में है, वो नश, नशे जो हैं उसकी दलदल दलदल में धंसा हुआ है। तो आज जो है एक आवश्यकता है कि जो लेफ्ट हैं वो उभर कर सामने आए, जिसमें युवा और छात्र जो है वो अहम भूमिका निभा सकते हैं।
यदि आज हमारे देश के किसान अपने हक के लिए इन लोगों से लड़ सकते हैं, इनको झुका सकते हैं, तो इस देश की सबसे बड़ी ताकत हमारी युवा शक्ति है।
बहुत बड़ा सवाल जो है अपोजिशन के सामने आज जो है, इतने बेरोजगारी होने के बावजूद, इतना इकोनॉमिक डिस्ट्रेस होने के बावजूद, इतना सोशल कॉन्फ्लिक्ट होने के बावजूद बार बार इलेक्शन में बीजेपी जीत के आ रही है। तो ये इस पे भी चर्चा होना चाहिए कि लोग किस ढंग से सोच रहे इस इश्यूज के बारे में। सिर्फ हमारा सोचने से कुछ नहीं होगा, लोगों को भी इस इश्यूज के बारे में किस ढंग से सोच रहे। Therefore this has to be a two way dialogue.
Uttar Pradesh के अंदर अगर सबसे ज़्यादा कोई पीड़ित है तो आज का युवा है। लोगों ने, माँ बाप ने कर्ज लेके, ज़मीन बेच के, घर बेच के, घर गिरवी रख के अपने बच्चों को पढ़ाया और जब वो पढ़ के तैयार हो गया, डिग्री ले ली, तो आज जो है अग्निवीर जैसी धोखा देने वाली योजनाएं सामने खड़ी हैं। भर्तियां हैं नहीं, भर्तियां हैं तो जो है नियुक्तियां नहीं हैं और कहीं ना कहीं एग्ज़ाम्स के बाद लगातार आपके जो हैं ये परीक्षाएं कैंसिल होना और छात्र छात्राओं के अंदर बड़ा रोष है। इसको अगर जल्द ही सरकारों ने कोई रास्ता नहीं दिखाया तो एक बड़ा इनकलाब बनने का काम होगा।
कि सरकार अपने खिलाफ उठने वाली हर एक आवाज़ को बंद करना चाहती है और छात्र और नौजवान, क्योंकि वही देश का मुस्तकबिल हैं और उन्हीं को आगे आगे आकर के इस देश को संभालना है। तो हमारा काम यहाँ पर यही है कि देश में जो चुनौतियाँ हैं यूथ के सामने, सबसे बड़ी उनके रोज़गार की, उसको लेकर के यहाँ पर चिंतन हुआ है और मुद्दों को जो कि देश के अंदर नफ़रत की बात भारतीय जनता पार्टी ने की है, उस नफ़रत को मिटाने के लिए, किसानों के लिए, महिलाओं के सम्मान के लिए, पिछड़ों और दलितों के सम्मान के लिए यहाँ हम लोगों ने एक तहरीक शुरू करने का प्लान बनाया है और वो आगे आपको देखने को मिलेगा।
हमारा डिमांड ये है कि जिस भी इंसान के पास जितनी योग्यता है, योग्यता के अनुसार उसे रोजगार दिया जाए और रोजगार देना सरकार की जिम्मेदारी है। अगर देश में युवा बेरोजगार है तो तो उसी को इंश्योर करवाने के लिए हम लोग एक कानून की डिमांड बहुत सालों से कर रहे हैं। ऑल इंडिया यूथ फेडरेशन कर रहा है भगत सिंह नेशनल रोजगार गारंटी कानून। ये कानून पास हो, कानून बनकर आए ताकि रोजगार सभी लोगों को इंश्योर कराया जा सके।
Unless we throw out the BJP government, nation cannot be saved. Constitution cannot be saved. Democracy cannot be saved.
The message is very clear. We will have to fight together, defeat BJP, save India. That is the message. It is clear. And all youth students, organizations, they have come together. It is a very great positive message. Young people want the government should be thrown out in order to save the country and constitution. It's a great message.